आज मैं आप लोगों के संग कच्चे अंडे की सुपर टेस्टी एकदम नई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार कच्चे अंडे लिए हैं और इन अंडों को एक एक करके हम एक बाउल में फोड़ लेंगे। तो यहाँ पर हम फोक की हेल्प से अंडे तोड़ लेंगे और एक एक अंडा तोड़कर बाउल के अंदर कर लेंगे। तो ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आप इस रेसिपी को फुल वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने दो अंडे डाल लिए हैं। इसी तरीके से हमने दो अंडे और फोड़कर इसमें डाल लेने हैं। तो यहाँ पर हमने चारों अंडों को फोड़कर इस बाउल में डाल लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस रेसिपी में चार अंडों का इस्तेमाल किया है और इसमें हम डालेंगे एक चुटकी नमक, क्योंकि अंडे ऑलरेडी सॉल्टेड होते हैं और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहे तो इस रेसिपी में अंडे अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अंडे और नमक को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको एक साइड में रखते हैं। गैस पर हमने एक कढ़ाई चढ़ाई है और इसमें हम डालेंगे दो गिलास पानी। पानी को हमने हल्का सा गुनगुना करना है, खौलाना नहीं है। जब पानी में बबल्स आने लगेंगे तो हमने जो अंडे फेंट कर रखे हुए थे वो हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने जो फेंटे हुए अंडे लिए थे उसको हमने बिल्कुल सेंटर में डालना है और गैस की फ्लेम को हमने लो रखना है। लो फ्लेम पर हमने जो अंडे फेंटे हुए थे वो इसमें डाल दिए हैं और पानी को हमने हल्का बबल्स आने तक ही पकाया था, ज़्यादा गर्म नहीं किया था। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा है। इसको हम तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तो यहाँ पर हमें इसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है। यहाँ पर तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट में ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो इसको हम एक साइड से पलट देंगे ताकि इसका जो ऊपर का हिस्सा है वो भी अच्छे से पक जाए। पानी अच्छा गर्म है तो ये काफ़ी अच्छे से पक जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इसको एक मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। तो एक मिनट हो चुका है, यहाँ पर ये अच्छे से कुक हो रहा है। तो यहाँ पर जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा, गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसको हम बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर हम इसका एक्स्ट्रा पानी निकालते हुए कुछ सेकंड के लिए रुकेंगे और फिर इसको बाहर निकालेंगे। कुछ सेकंड में इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो कढ़ाई में ही रह जाए। तो यहाँ पर हमने इस तरह से इसको प्लेट में निकाल लिया है और बाकी बचे हुए अंडे को भी हम कुछ इसी तरह से निकालेंगे ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो बिल्कुल ही अच्छे से निकल जाए। तो यहाँ पर इसका बाकी का जो है, इससे इसका जो टेस्ट है रेसिपी का बहुत बढ़िया आता है। तो आप इसको भी छान कर छलनी की हेल्प से या किसी करछी की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं करछी की हेल्प से सारे अंडे को बाहर निकालूंगी। तो यहाँ पर मैंने इसको बाहर निकाल लेना है, इससे इस रेसिपी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो सारे अंडे को हमने बाहर निकाल लिया है और इसको हम ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर मैं आपको छूकर दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल भी उंगली में चिपक नहीं रहा है। तो अंडा हमारा काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो चलिए हम इसको एक साइड में ठंडा होने के लिए रख देते हैं। चलिए जब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं, इसके लिए हमने एक मिक्सी का जार लिया है और इसमें हम डालेंगे 10 से 12 लहसुन की कली और इसमें अब जाएगी दो हरी मिर्च जिसको हमने चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है और इसको अच्छे से धो लिया है। और इसमें हम डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको हमने छील कर अच्छे से धोने के बाद उसको छोटे टुकड़ों में काट कर इसमें डाला है। इसमें अब जाएगा एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन हरी इलायची, दस से बारह काली मिर्च, दो लौंगे, वो हम इसमें डाल देंगे। और साथ ही में इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब साबित खड़ा धनिया। और इसको डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक टमाटर जिसको हमने रफली चॉप कर लिया है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी तो यहाँ पर हम दो चम्मच के करीब पानी इसमें डाल देंगे, जिससे जो हमारा मसाले का पेस्ट है वो अच्छा बन जाए। और इसमें अब जाएगा एक चौथाई चम्मच के करीब जीरा और इसका हम पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है, इसमें एक भी टुकड़ा नहीं है। तो मसाला हमारा एकदम बढ़िया से बनकर तैयार हो चुका है। तो गैस पर हमने एक कढ़ाई में दो चम्मच के करीब सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें हम डालेंगे आधा छोटे चम्मच जीरा, एक मीडियम साइज़ की प्याज जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया है वो हम इसमें डाल देंगे। प्याज को हम हल्का गोल्डन कलर आने तक भूनेंगे। तो आप चाहें यहाँ पर प्याज का पेस्ट बनाकर भी इसमें डाल सकते हैं। तो प्याज को हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेना है जब तक इसका कलर हल्का हल्का सा गोल्डन ना आने लगे। तो यहाँ पर प्याज का जो कलर है वो हल्का हल्का सा गोल्डन आ चुका है। और यहाँ पर हमने जो मसाले का पेस्ट बनाकर तैयार किया था वो हम इसमें डाल देंगे और मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इसको अच्छे से घुमा फिरा कर इसमें डाल देंगे और इसको यहाँ पर हम चला लेंगे। जो हमारे मसाले हैं उनको हमने हल्का सा भून लेना है ताकि इसका जो भी कच्चापन है वो निकल जाए। तो मसालों को हमने हल्का सा भूनना है और इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। तो यहाँ पर हम सूखे मसालों में सबसे पहले डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब नमक, आधा छोटे चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। तो सारे मसालों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मसालों को भूनेंगे। जितने अच्छे हमारे मसाले भुनेंगे उतना ही बढ़िया टेस्ट हमारी सब्जी में आएगा। तो यहाँ पर हमने मसालों को अच्छे से भूनना है। मसाले भूनने से हमारी जो सब्जी है वो बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगने वाली है। तो यहाँ पर हमने मसालों को अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए भून लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों का कलर काफ़ी अच्छा आ चुका है। इसको कवर करके हम पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे। मसालों को खूब अच्छे से पकाइएगा। मसालों को पकाते समय बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहिए, मिक्स करते रहेंगे ताकि मसाले चारों तरफ से अच्छे से कुक हों, ताकि एक ही तरफ जले नहीं। तो ऐसे बीच बीच में चलाएंगे और फिर से ढक देंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से ढक कर इसको पका लेना है ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। जितने हमारे अच्छे से मसाले पकेंगे उतनी ही बढ़िया हमारी डिलीशियस रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो मसाले यहाँ पर हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। मैं यहाँ पर आपको उठाकर दिखाती हूँ। ये देखिए तेल भी हमारा सेपरेट हो चुका है। मसाले हमारे यहाँ पर काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं। तो इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप पानी। आप अपने हिसाब से पानी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं।
और इसको अच्छे से उबाल आने तक पकाएंगे। तो पहले हम इसको मिक्स कर लेंगे, मिक्स करके हम इसको उबाल आने तक पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हम लो टू हाई कर देंगे और इसको पकने देंगे। जब तक ग्रेवी में उबाल आ रहा है, जब तक हम अंडों को चेक कर लेते हैं। अंडे हमारे काफ़ी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, तो इसको हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप अपने मनपसंद शेप में इसको कट कर सकते हैं, जैसे आपको शेप पसंद हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया शेप में हमने इसको कट किया है और बहुत ही स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर हमने सारे पीसेस को इसी तरीके से कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको एक पीस उठाकर दिखाती हूँ, बहुत ही स्पंजी और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल पनीर जैसे, मुंह में घुल जाए ऐसी रेसिपी है ये। तो यहाँ पर हमारा ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ चुका है, इसको हम एक बार और चला लेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जले नहीं। तो यहाँ पर हमारी ग्रेवी अच्छे से बाउल हो चुकी है। तो इसमें हमने जो सारे पीसेस काट के रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। आपने अंडे की बहुत सी रेसिपी खाई होंगी, लेकिन इस तरह की रेसिपी आपने नहीं खाई होगी। तो आप इस तरह से एक बार रेसिपी बना के देखें, ये बहुत ही टेस्टी डिलीशियस बनकर तैयार होती है। यहाँ पर हमने सारे पीसेस ग्रेवी में डुबो दिए हैं और इसको हम कवर करके दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो यहाँ पर ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने इसको पकाना है ताकि जो ग्रेवी का फ्लेवर है वो अंडे में अच्छे से आ जाए। और ये देखिए, वाव, हमारा सुपर डिलीशियस सॉफ्ट स्पंजी बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला anda curry बनकर तैयार है। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। एकदम नए तरीके से और एकदम नए टेस्ट में anda curry हमारी बनकर तैयार हो चुकी है और इसमें हरे धनिया का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसको कवर करके हम दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे। आज हमने जो कच्चे ande ki recipe बनाई है वो आपको इतनी ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप हफ्ते में दो बार इसको ज़रूर बनाएंगे और बनाकर खुद भी खाएंगे और सबको खिलाएंगे। तो यहाँ पर हमारी सब्जी एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। तो चलिए फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। और ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारी यूनिक स्टाइल की बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी ande ki sabji, जिसको बनाना बिल्कुल बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, इसका शेप कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव बना है। सभी पीसेस प्रॉपर बने हैं। आप इसे चावल, पराठे किसी के संग भी इंजॉय कर सकते हैं। इस तरीके से अंडा बनाने का एक और फ़ायदा है, अगर आपके घर में अंडे कम हैं और खाने वाले मेंबर ज़्यादा हैं तो आप तीन से चार अंडों में चार से पाँच लोगों के लिए रोटी या पराठे के संग इसको सर्व कर सकते हैं। मुंह में घुल जाए ऐसी रेसिपी है ये। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, जब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take care, good care, bye.